नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए चलते हैं खबर की ओर।
अमेरिका के उत्तरी डेट्रोइट में मंगलवार को एक स्कूल में एक हमलावर ने गोलीबारी कर दी, जिसमें 3 किशोरों की मौत हो गई और आठ अन्य लोग घायल हो गए हैं। प्रशासन ने इसे इस साल का सबसे जानलेवा हमला करार दिया है। आरोपी ने खुद को पुलिस के हवाले कर दिया। अधिकारियों ने बताया कि पुलिस को दोपहर लगभग बारह बजकर पचपन मिनट पर सूचित किया गया कि उत्तर डेट्रोइट के उपनगर ऑक्सफोर्ड टाउनशिप के ऑक्सफोर्ड हाई स्कूल में एक बंदूकधारी है। ऑकलैंड काउंटी शेरिफ कार्यालय ने बताया कि एक संदिग्ध को गिरफ्तार किया गया है और उसके पास से पिस्तौल बरामद की गई है। शेरिफ कार्यालय ने बताया कि उन्हें नहीं लगता है कि एक से ज़्यादा हमलावर थे। उन्होंने यह भी बताया कि आठ गोलीबारी में घायल हुए हैं। शेरिफ के मुताबिक गोलीबारी में जो मारे गए हैं उनमें से एक 16 वर्षीय किशोर, एक 14 वर्षीय किशोरी और एक 17 वर्षीय किशोरी शामिल थे। वहीं घायलों में से छह की स्थिति अब स्थिर है और बाकी दो की सर्जरी हुई है।
पहुंचाते रहे खबरें हम आपको, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।